हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार पुलिस constable भर्ती 2019-20 नोटिफिकेशन संख्या जीरो दो दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों पर भर्ती आया था, जिसका एग्ज़ाम 12 जनवरी को दो शिफ्ट में तथा 8 मार्च को दो शिफ्ट में, टोटल चार शिफ्ट में साढ़े दस लाख लोगों का एग्ज़ाम लिया गया था CSBC द्वारा। ये सभी प्रक्रिया CSBC कंडक्ट कराता है। अब यहाँ पर मैं जानकारी दे दूँ आपको कि अभी Physical 7 दिसंबर 2020 से पटना के गर्दनी बाग में स्टार्ट है। लॉकडाउन होने के कारण लॉकडाउन में ही आपको Physical होने वाला था, लेकिन लॉकडाउन लगने के कारण Physical नहीं लिया गया और दो दो बार इसका डेट भी बदला गया था। तो अच्छा खासा लोगों को समय मिल गया था Physical तैयारी करने के लिए। फिर भी आप देखिएगा कि फर्जी अभ्यर्थियों की संख्या में CSBC भी एक नया रिकॉर्ड बनाने जा रहा है, क्योंकि इतने फर्जी अभ्यर्थी मिल रहे हैं और वो आ भी रहे हैं। ऐसा पहली बार देखने को मिल रहा है कि वो आ रहे हैं और पकड़ा रहे हैं और जेल जा रहे हैं। पता नहीं उनके दिमाग में ऐसा क्यों है, लेकिन ये आप लोग भी सोचिए कि ऐसा हो क्यों रहा है कि उनको पता होने के बाद भी कि हम पकड़े जाएंगे, वो आखिर आ क्यों रहे हैं। ऐसा तो नहीं है ना कि बहुत से फर्जी अभ्यर्थी बच जा रहे हैं। तो हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कल के जो Physical हुआ है उसमें कितने लोग पास हुए हैं और कितने फर्जी अभ्यर्थी पकड़ाए हैं। अभी से आपको ढाई सौ से ऊपर अभ्यर्थी जो है फर्जी, जो कि आपको गिरफ्तार किए जा चुके हैं। हम इस वीडियो में क्या बात करने वाले हैं कि पिछले साल के भी भर्ती देखेंगे, इसकी पिछले साल नहीं 2017 का जो भर्ती आया था और उसमें लोग कितने पास होते थे, और इस भर्ती में काफ़ी रिकॉर्ड बन रहा है पास होने का भी और फर्जी अभ्यर्थियों को पकड़ाने का भी। तो दो दो रिकॉर्ड बन रहा है, एक दिन में अच्छे खासे लड़के पास हो रहे हैं जो कि इससे पहले नहीं होते थे, और एक दिन में अच्छे खासे फर्जी अभ्यर्थी भी पकड़ा रहे हैं जो कि इसके पहले नहीं पकड़ाते थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। मैं आपको बार बार अपडेट देते रहता हूँ Physical के बारे में। अब यहाँ पर देखिए, पंद्रह और फर्जी अभ्यर्थी पकड़े गए। ये आपको कल का न्यूज़ है, शनिवार को पंद्रह अभ्यर्थी और फर्जी पकड़े गए। यहाँ पर देखिए, केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के गर्दनीबाग हाई स्कूल हो रही शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान शुक्रवार को फिर से पंद्रह और फर्जी अभ्यर्थी को पकड़ लिया गया। इन सभी को गर्दनीबाग थाना पुलिस के हवाले कर दिया गया है और फर्जीवाड़े के आरोप में प्राथमिकी दर्ज की गई है। अब जो ये प्राथमिकी दर्ज कराई जाती है, ये भी आप लोगों के दिमाग में आता होगा कौन कराता है, तो ये CSBC प्राथमिकी दर्ज कराता है कि इन्होंने हमारे एग्जाम में फर्जीवाड़ा किया है। ठीक, अब यहाँ पर देखिए, गिरफ्तार अभ्यर्थी वैशाली बक्सर, यहाँ पर देखिए जिले का नाम भी दे रहा है, वैशाली, बक्सर, सारण, पटना, नालंदा, भोजपुर, मधेपुरा, बक्सर, गोपालगंज आदि जिलों में रहने वाले हैं। ठीक, ये जिलों से ये बिलोंग करते थे। बायोमेट्रिक जांच में पकड़े गए, बायोमेट्रिक जो जांच होता है उसमें ये पकड़े गए हैं। ठीक, शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान चयन परिषद द्वारा तमाम अभ्यर्थी के फोटो को मिलान और बायोमेट्रिक अंगूठे का निशान लिया जाता है। इसी दौरान पंद्रह अभ्यर्थी के न तो फोटो का मिलान हो पाया और न ही उनके बायोमेट्रिक अंगूठे का निशान मैच किया है। इसके बाद उन सभी को पकड़ लिया गया है। स्पष्ट है कि इन अभ्यर्थियों ने स्कॉलरों की मदद से लिखित परीक्षा पास की और शारीरिक दक्षता परीक्षा में खुद पहुंच गए। गर्दनीबाग थाना अध्यक्ष अरुण कुमार ने पंद्रह अभ्यर्थियों को गिरफ्तार की, की पुष्टि की और बताया कि सभी के संबंध में जानकारी ली जा रही है। ठीक, ये आपको अरुण कुमार ने बताया था, वहां आपको गर्दनीबाग थाना अध्यक्ष जो है। ठीक, अब यहाँ पर मैं आपको जानकारी दे दूं कि 1260 अभ्यर्थी आए थे दौड़ने के लिए। इससे पहले क्या होता था, इससे पहले भी मैं आपको बताने वाला हूं। इसमें देखिए जो 1260 अभ्यर्थी है, इसमें से 702 देखिए 702 अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल हो गए।
आप अनुमान लगा लीजिए कि अब 50 परसेंट से ऊपर जा रहा है, लगभग 60 परसेंट के करीब पहुँच चुका है। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि जैसे जैसे दिन खत्म होगा, मीन्स कि जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएगा Physical, वो और भी लड़के सेलेक्ट होते जाएंगे। और अब देखिएगा, मैं बोला हूँ ना, सत्तर परसेंट के करीब लड़की इसमें लगभग लगभग सेलेक्ट हो, सेलेक्ट होगी, ठीक, क्योंकि सत्तर परसेंट की लड़की Physical में पास होगी और जो भी मेरिट बनने वाला है वो टोटली Physical पर बनने वाला है, ठीक। तो अपने Physical मन से दीजिए, जितना मन से दीजिएगा Physical उतना ही चांस है कि आपका मेरिट बनेगा, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। आप पंचानवे क्यों नहीं क्वेश्चन बनाकर आए होंगे रिटर्न में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब आप इसमें पंचानवे नंबर ला दीजिए तो वो आप सबसे टॉप कर जाइएगा, ठीक। ये आपका मतलब करता है, इसकी Physical पर मेरिट लिस्ट बनेगा। टोटल जो पचास दौड़ पर है, पच्चीस गोला फेंक पर नंबर मिले, मिलने वाला है मैक्सिमम, और पच्चीस जो है आपको हाई जंप पर है। तो ये टोटल आपको नंबर का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। यहाँ पर देखिए जो सफल हुए हैं अभ्यर्थी में, यहाँ देखिए 500 जो अंठावन असफल हुए हैं उसमें भी साफ साफ दिया हुआ है कि कौन कौन किसमें असफल हुआ है, ठीक। और यहाँ पर देखिए इसके लिए सुबह में ये जो जब परीक्षा लिया गया था, यहाँ पर देखिए ये वनरक्षी के बारे में दिया है कि 16 दिसंबर को वनरक्षी की परीक्षा हो रहा है और वनरक्षी के लिए पूरे जिले में तीन सौ तिरासी आपको परीक्षा केंद्र बनाया गया है। इसका डबल सीधे कर दीजिए क्योंकि दो शिफ्ट में एग्जाम हो रहा है, तो जो टोटल परीक्षा केंद्र है वो तीन सौ तिरासी परीक्षा केंद्र है टोटल अलग अलग जिले में, ठीक, बिहार के। और इसका डबल कर दीजिएगा तो टोटल इसकी एक तरह से मैं बोल रहा हूँ कि दोनों शिफ्ट में जितना बार एक परीक्षा पर दो बार एक परीक्षा केंद्र पर दो बार एग्जाम होगा, क्योंकि दो शिफ्ट में एग्जाम है, तो वैसे मैं अब बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पर मैं पिछले साल के आपको बता दूं, इसकी पिछली भर्ती के बारे में बार बार लोग पूछ रहे हैं कि सर पिछली भर्ती में क्या होता था। देखिए पिछली भर्ती में नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे पोस्ट आए थे दो हज़ार सत्रह में, याद रखिएगा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे कांस्टेबल का ही पोस्ट था। इसमें क्या हुआ था कि जो Physical के लिए बुलाए जाते थे वो भी आपको लगभग लगभग जाड़ा खत्म होने वाला था, उसमें से Physical स्टार्ट था। उसमें जो लड़के बुलाए जाते थे उनको दो तरीका से वो क्यों ज़्यादा छट जाते थे। एक तो उनको जाड़ा में Physical की तैयारी करना पड़ा था, तो जाड़ा में Physical की तैयारी करना बशर्ते गर्मी में से मुश्किल होता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, क्योंकि काफ़ी लोग शाम में इवनिंग में भी दौड़ने को कोशिश करते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो ये जो बुलाया जाता था दो हज़ार लड़कों को एक दिन में बुलाया जाता था उस समय। इस बार क्या है, सोलह सौ लड़के को बुलाया जा रहा है। उस समय जो दो हज़ार लड़के को बुलाया जाता था तो उस समय लोग लगभग लगभग साढ़े सोलह सौ अटेंड कर लेते थे, साढ़े सोलह सौ के करीब आ जाते थे दौड़ने के लिए, ठीक। उसमें से देखिएगा तो मैक्सिमम लड़के जो छटते थे वो दौड़ में छट जाते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो रहा है, ठीक। दौड़ निकाल कर भी बहुत से लड़के जो है हाई जंप में छट जा रहे हैं, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। यह इंगित करता है कि जो लड़का दौड़ कर रहा है शुरू से, वो शुरू से हाई जंप भी करेगा तो उसका एकदम दोनों मेंटेन रहता है, लेकिन जो लड़का दौड़ तो निकाल लेगा लेकिन हाई जंप नहीं निकाल पाएगा जो अभी अभी दौड़ अपना शुरुआत किया है, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो ये जो है सोलह सौ, ये सोलह सौ लड़के में अच्छा खासा लड़के जो होते हैं फेल हो जाते थे, समझिए कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट ही RESULT हो पाता था। इसलिए आप देखिएगा कि जितना लड़के Physical में लगभग लगभग सेलेक्ट हो जाते थे, फिर उसके बाद मेडिकल होता था, उन लोगों को ज्वाइनिंग करा लिया जाता था, कुछ ही लड़के ऐसे होते थे जो कि मेरिट लिस्ट में बाहर निकलते थे, ठीक। अब यहाँ पर मैं पूरी आपको प्रक्रिया बता दिया। अब यहाँ पर दो तीन चीज़ आपको भी सोचने वाली बात है कि जो ये लड़के धांधली में पकड़े जा रहे हैं, मान लीजिए ये फर्जी ये सात ही दिसंबर से पकड़े जा रहे हैं, CSBC को भी अपना जो कार्य पद्धति है उस पर ध्यान देना चाहिए। आखिर ये जो लड़के पकड़े जा रहे हैं उनके जगह पर कोई ना कोई परीक्षा केंद्र पर बैठा है, ये तो आप साफ कह रहे हैं। तो ये अपना गलती तो आपको मान रहे हैं कि परीक्षा केंद्र पर धांधली हुआ है, जो कि मैं बहुत पहले से ही बोल रहा हूँ कि देखिए परीक्षा केंद्र पर बहुत मात्रा में धांधली हुआ है। आप पेपर वाला कोई बात नहीं कर रहे, लेकिन ये तो कम से कम बात कर रहे हैं ना कि इनके जगह पर कोई स्कॉलर बैठा था, आखिर वो कैसे बैठ गया। सवाल ये उठता है कि हम, हम लड़के या जो भी लड़के हैं ये साढ़े पाँच सौ रुपया लगाते हैं फॉर्म भरने में। वो फॉर्म भरने में आपको साढ़े पाँच सौ रुपया तो पूरा पेपर में लगता नहीं है, तो पूरा आप मेंटेन करते हैं परीक्षा के लिए। दरोगा में ऐसा तो नहीं होता है कि बहुत कम सुनने में मिलता है, मिलता है बहुत कम सुनने में मिलता है, लेकिन जिस तरह से ये बिहार पुलिस का चल रहा है और जो लोग लगभग नहीं आ रहे हैं, सोच, सोच लीजिए उसमें से बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो ये सोच रहे हैं कि अगर हम जाएंगे तो पकड़े जाएंगे, तो वो लोग दौड़ अपना छोड़ रहे हैं। यहाँ पर दो तीन बात और मैं आपको बता देता हूँ कि CSBC को अपने कार्य पद्धति को एनालिसिस करना चाहिए और एनालिसिस का ये देखना चाहिए कि आइंदा से कभी भी कोई भी दूसरा जगह पर ना बैठे। अगर ये लड़के पकड़े जा रहे हैं तो इनका सेंटर मालूम कीजिए और सेंटर पर पता कीजिए कि आखिर वो ऐसा कैसा व्यवस्था हो गया था कि जो दूसरी जगह पर भी लोग आकर एग्जाम दे रहे थे, जबकि वहाँ पर एसआई रंग के लोग का भर्ती का मीन्स एसआई रंग के जो भी होते हैं पुलिस, उनका ड्यूटी भी लगता है और बाकायदा चेक भी किया जाता है। तो आखिर ऐसे कैसे हो गया कि दूसरे स्कॉलर आकर वहाँ पर बैठ गए और परीक्षा दे दिए। ये सब ध्यान देने वाली बात है। और ऐसा एक आपको ऐसा हो सकता है कि एक नियम बना दे कि जो अंगूठा आप लगाएं तो जो फॉर्म भरे हैं वही फोटो शो कर दे उसी समय, और उसी समय जो जांच करने वाला है वो पकड़ ले। ऐसा भी होता है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। आप अगर सिम खरीदने जाते हैं तो आपका अंगूठा लगाता है तो पूरा आधार कार्ड का डिटेल निकल कर आपका आ जाता है। तो मान लीजिए आपने आधार कार्ड का डिटेल दिया है तो वो, वो, वो भी मोबाइल से ही कनेक्ट कर दे, मोबाइल से ही कनेक्ट कर दे, वो उधर आपको अंगूठा लेगा, बायोमेट्रिक होगा, जैसे ही रिटर्न एग्जाम से पहले दस मिनट पहले बायोमेट्रिक होगा, वहाँ पर आपका पूरा डिटेल्स निकल कर आ जाएगा, पूरा चेहरा निकल कर आ जाएगा, पूरा आपका डिटेल्स जब निकल कर आ जाएगा तो वहाँ पर एनालिसिस कर सकता है। तो ये सुविधा लागू करने में कोई दिक्कत नहीं है। बस एक आपको केबल होता है, मोबाइल में डालना होता है, और जो अंगूठा वाला ऐसे आपको लगाने वाला होता है वो आपको खरीदना पड़ेगा। वो आपको आयोग चाहेगा तो वो अच्छा खासा खरीद सकता है, क्योंकि पैसा की कमी तो है नहीं, लाखों करोड़ों रुपया लगाकर एग्जाम लिया जाता है। तो अगर इस एग्जाम को अच्छे से कराना आयोग चाहे तो करा सकता है। और जो भी इसमें पकड़े जा रहे हैं उनके पीछे से पकड़िए और उनको ऐसा जेल में डालिए कि दोबारा वो निकले ना। ऐसा कीजिए कि वो कभी कोई परीक्षा में बैठ नहीं पाए, नहीं तो जो लोग पकड़े जाते हैं ना वो दोबारा परीक्षा में जाकर बैठते हैं, ऐसा देखा गया है, क्योंकि उनका जीवन चौपट हो जाता है और दूसरे के जीवन को चौपट करने में लग जाते हैं और बस पैसा कमाने के चक्कर में लग जाते हैं। तो ये था मेरा सुझाव, यही था कि वो प्रक्रिया अगर लागू हो जाता है, CSBC लागू कर देता है तो सबसे बेस्ट है, और हो सके तो जैमर भी लगा दे, क्योंकि जो क्वेश्चन पेपर इधर उधर होता है वो भी आपको ना हो पाए। अब यहाँ पर मैं आपको जानकारी दे देता हूँ कि जो जो फर्जी अभ्यर्थी पकड़े जा रहे हैं, सीधे जेल में डाल रहे हैं, वो कभी एग्जाम नहीं दे पाएंगे, कोई भी सरकारी जॉब उनका नहीं होगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो ये सब काम करना छोड़ दीजिएगा। आगे के जो भी भर्ती है वो जो आपका मार्च में एग्जाम होने वाला है, चौदह मार्च का आपको और इक्कीस मार्च का, दोनों दिन संडे पड़ रहा है। आगामी जो अभी भर्ती चल रहा है, दो दिन बचा हुआ है फॉर्म डालने का, आज और कल जितना जल्दी हो सके फॉर्म डाल लीजिए। और जो लोग फॉर्म में गलती कर चुके हैं वो जल्दी से जल्दी अपना सुधार कर लीजिए।
तीन चीज़ में आपको सुधार करना ही पड़ेगा, इसमें कोई छूट नहीं मिलेगा। सबसे पहले डेट ऑफ बर्थ में सुधार करना पड़ेगा अगर गलती है तो, दूसरा नंबर आप जाति में अगर गलती की है तो सुधार करना पड़ेगा, और तीसरा नंबर सर्टिफिकेट नंबर जो भी देते हैं उसमें सुधार करना पड़ेगा। एक और अपना नाम, अपना खुद का नाम में सुधार, अगर और थोड़ा बहुत इधर उधर होता है तो वो मेंटेन हो जाता है, लेकिन वो भी दिक्कत होता है, लेकिन मेंटेन हो जाता है। लेकिन ये सब आपको सुधार करना ही पड़ेगा, नहीं तो फाइनल सिलेक्शन होने के बाद भी आप छट जाइएगा। क्योंकि बहुत से लड़के पूछे थे कि सर हम बताइए क्या करें, तो बस एक ही उपाय है कि रजिस्ट्रेशन फिर से रद्द कीजिए और फिर से फॉर्म डालिए, और कल का इंतजार मत कीजिए, सर्वर डाउन हो जाता है, फिर आपके हाथ से ये निकल जाएगा। ठीक, तो मुझे जानकारी जो देना था मैं दे दिया कि कैसे भर्ती पिछले साल हुआ था, इस साल कैसे भर्ती, पिछले साल 2000 बुलाया जाता था एक दिन में लोगों को, इस साल 1600 बुलाया जा रहा है। लेकिन देखा जाए भर्ती की कि सबसे ज़्यादा लोग पास हो रहे हैं इसी साल, और इस साल पास होने के कारण ही देखिएगा मेरिट लिस्ट भी बढ़ेगा, उस पर मैं अलग से वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, बार बार मैं आपको अपडेट देते रहता हूँ कि आगे के जो भी भर्ती अटेंड करने वाले हैं उनको ये सब जानकारी मिलते रहे। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।